चलिए <clears throat> देखिए, आज हम बात करने जा रहे हैं quadratic equation की। इक्वेशन का तो नाम ही लग रहा होगा जहां पर इक्वल टू लगा हो, और क्वाड्रेटिक का मतलब होता है जिसकी डिग्री टू हो। तो दो डिग्री के इक्वेशन की हम बात करने जा रहे हैं, ठीक है। ये इक्वेशन होता है a x square plus b x plus c. अभी तक आपने क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन देखी थी, क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल की हम बात, हमने बात की थी, ऐसा नहीं वो नाम सुना है आपने। वहाँ था क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल, वहाँ पर x की वैल्यू निकलती थी, उसको हम क्या कहते थे, वहाँ जो x की वैल्यू निकलती थी उनको <clears throat> उसको हम क्या कहते थे, जीरोस कहते थे, ठीक है। यहाँ पर वही चीज़ होगी, लेकिन जीरोस कह सकते हैं उसको भी, उसको हम Solution कहेंगे, हम रूट्स कहेंगे। यानी जो x की वैल्यू निकलेगी उसको रूट्स ऑफ द इक्वेशन बोलेंगे, या उसको जीरोज ऑफ द इक्वेशन बोलेंगे, या उसको हम Solution ऑफ द इक्वेशन बोलेंगे, ठीक है। तो ये आपकी quadratic equation है इक्वल टू जीरो। x की डिग्री कितनी है, <clears throat> what is the degree of this equation, दो। तो जिसमें जितनी डिग्री होती है x की उतनी ही वैल्यूज होती है, पहले बात समझ लीजिएगा, जिसमें जितनी डिग्री होती है उसमें उतनी ही वैल्यू होती है। जैसे मैंने आपसे कहा कि x square is equal to x, इसको सॉल्व करिए। जनरली जैसा आप करते हैं, आप एक x से एक x कैंसिल कर देंगे और x की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन। क्या मैंने यह सही किया? गलत यह है कि ये कैंसिल नहीं होता है। देखिए जो हम कैंसिल कर देते हैं, this rule is not right. इसमें क्या होता है कि x स्क्वायर था, ये जो माइनस, ये जो प्लस उधर x है ना, उधर इसको इधर शिफ्ट करके इक्वल टू जीरो कर दीजिए। यहाँ से क्या कॉमन दिख रहा है आपको, यहाँ से x कॉमन ले लीजिएगा, बचेगा x minus one is equal to zero. अब तो यहाँ पर कितने फैक्टर्स हैं, दो फैक्टर्स हैं। दो चीज़ का मल्टीप्लिकेशन जीरो अगर होता है तो वहाँ पॉसिबिलिटी ये है कि या तो ये जीरो है, या तो ये जीरो है, या तो दोनों जीरो है। तो एक बार एक फैक्टर को जीरो कर देते हैं और एक बार दूसरे फैक्टर को जीरो कर देते हैं और x की वैल्यू वन निकाल लेते हैं। तो this is the way to solve the equation. कहना, मैं कहना ये केवल चाहता था, अभी हमने Solution नहीं बताया है, कहना ये चाहता था कि कोई भी पॉलिनॉमियल या कोई भी इक्वेशन जितने डिग्री का होता है उसमें x की उतनी ही वैल्यू, या x जिस जिसके टर्म में दिया हो, ये x के टर्म में दिया है तो हम x की बात कर रहे हैं, उतने उतनी ही x की वैल्यूज निकलती हैं, ठीक है। अच्छा, तो जो x की वैल्यू निकलेंगी वो यहाँ क्या कहलाएंगी, रूट्स ऑफ द इक्वेशन कहलाएंगी, ठीक है।
पहले तो हम पहचानना सीखेंगे quadratic equation कोई है कि नहीं है। तो हमने कहा क्वाड्रेटिक का मतलब होता है जिसकी डिग्री टू हो। डिग्री का मतलब होता है हाईएस्ट पावर ऑफ एक्स, उसमें टू होना चाहिए। जैसे मैंने एक इक्वेशन लिख दिया three x plus three upon x, एक मैंने एग्जाम्पल लिखा x plus three upon x is equal to x square. अब बताइए ये क्वाड्रेटिक है कि नहीं है? ये फट से फट से आप पेन उठाइए, उसको सॉल्व करिए। ये क्यूबिक है, ठीक है। जैसे हमने एक और एग्जाम्पल दिया कि x square plus two root x, x square plus two root x minus three is equal to zero, ये क्वाड्रेटिक है कि नहीं है? है? ये क्वाड्रेटिक है। अगर मैं इसका रूट पहले रूट हटाना पड़ेगा आपको, इसकी पावर हाफ लिखी हुई है, तो इसका रूट हटाने का तरीका क्या आपके पास है? इसका रूट हटाने का तरीका क्या होता है? देखिए क्वाड ये इक्वेशन की हम बात कर रहे हैं, यानी ये यहाँ पर ये x की पावर रूट नहीं चलेगी, ठीक है। या तो रूट हटाइए आप, नहीं रूट नहीं चलेगी, माइनस नहीं चलेगी, अपान नहीं चलेगा, कुछ नहीं चलेगा। ये जस्ट पॉलिनॉमियल की टाइप का होना चाहिए, ठीक है। पॉलिनॉमियल में क्या होता है कि अगर ये जीरो ना लिखा होता है, ये ना लिखा होता और केवल इतना टर्म होता, तो हम कहते हैं ये पॉलिनॉमियल नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ इसकी पावर क्या है, हाफ लिखा हुआ है, है ना। लेकिन इक्वेशन में मेरे पास एक फ्रीडम है, इक्वेशन में ये फ्रीडम है, देखो ध्यान से, जैसे इक्वल टू जीरो है, जैसे इस इक्वेशन की हम बात कर रहे थे, यहाँ मेरे पास एक फ्रीडम है कि ये पॉलिनॉमियल तो नहीं था, अगर ये इक्वल टू ना लिखा होता तो इसमें x अपान में लिखा हुआ है, लेकिन आपने एलसीएम ले लिया और एलसीएम लेकर के क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, x अपान वाले x को उधर ट्रांसफर कर दिया, तो आराम ये मिल गई कि ये बन गया पॉलिनॉमियल, और बाद में आपने डिग्री पहचान ली। तो इक्वेशन में ये फ्रीडम है कि हम इस रूट वाले पोर्शन को अकेला कर दें, ठीक है, और जो बचा हुआ पोर्शन है उसको हम ट्रांसफर कर दें, और रूट हटाने के लिए हम दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दें। ये मेरे पास फ्रीडम है। मतलब अगर हमसे कहा जाए कि ये पॉलिनॉमियल है कि नहीं है, तो आप कहेंगे देखिए अगर इक्वल टू ना होता तो ये पॉलिनॉमियल ना होता, लेकिन इसको बनाया जा सकता है। जब स्क्वायरिंग करेंगे तो ये आएगा फोर एक्स, ये आएगा आपका nine plus x to power four minus six x square. तो अब बताइए देख करके ये क्वाड्रेटिक है कि नहीं है?
ये क्वाड्रेटिक नहीं है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये हुआ अगर रूट एक्स लिखा हो या पान में एक्स लिखा हो तो पॉलिनॉमियल तो नहीं है, लेकिन वो पॉलिनॉमियल बनाया जा सकता है by taking the LCM, by squaring. इस तरीके से पहचानना होगा कि क्वाड्रेटिक है नहीं है, ठीक है। अच्छा, दूसरा तरीका, हमने आपको एक quadratic equation दे दिया और उस इक्वेशन का एक Solution दे दिया और हमने कहा चेक करके बताओ ये इसकी वैल्यू है कि नहीं है, ये इस इक्वेशन का Solution है कि नहीं है। हमने कहा चेक करिए। जैसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया, देखिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया, मान लिया three x square minus two x minus one, three x square minus two x minus one is equal to zero, और हमने वैल्यू एक्स की बताई वन। अब हमने कहा बताओ x is equal to one is the solution of this equation और नॉट। क्या तरीका होता है, ये Solution है कि नहीं है चेक करना है तो हम क्या करेंगे, मैं इसको इससे सेटिस्फाई कराऊंगा। मैं x की वैल्यू यहाँ पर रखूँगा लेफ्ट हैंड साइड में। अगर लेफ्ट हैंड साइड में x की वैल्यू मैंने रखता हूँ तो ये आ जाता है थ्री इंटू एक्स की वैल्यू वन है, वन का square minus two into one minus one. I have taken left hand side, तो आएगा three minus three equal to zero और this is right hand side. तो हम लैंग्वेज क्या लिखते हैं, because this value is satisfying the equation, ये वैल्यू इसको सेटिस्फाई कर रही है इसलिए हम कह देते हैं ये इसका इक्वेशन, इसका Solution है। तो एक तो तरीका होता है Solution है कि नहीं है उसको चेक करना है, Solution दे रखा है ऑलरेडी, ठीक है। अच्छा, दूसरा ये है कि देखिए एक क्वेश्चन एक कहेंगे कि Solution है कि नहीं चेक करो, चेक कर दिया। एक में कहा ये Solution है, आपको चेक नहीं करना है, हमने कह दिया है Solution, तो है का मतलब वो वैल्यू उसको सेटिस्फाई करेगी ही, करे या ना करे। लेकिन चूंकि क्वेश्चन कह रहा है, जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, यहां पर एक क्वेश्चन में लेता हूं k x square plus two x minus three, ये एक इक्वेशन है और कह रहे हैं x is equal to two is the solution of this equation, is the root of this equation. X is equal to two इसका रूट है, इसका Solution है, तो k की वैल्यू फाइंड करिए, करिए फाइंड, कैसे वैल्यू फाइंड करेंगे आप? तो आपने क्या किया, x को टू रख दिया, तो this will become four k plus four minus three is equal to zero. क्या बोला, k की वैल्यू क्या बोला आपने, हाँ, k will equal to minus one by four, not plus one by four. तो ये माइनस वन बाई फोर इसकी वैल्यू होगी। तो ये तो छोटी-छोटी बातें हैं जो कि आपको चेक करना है, तो ये आप कर लेंगे, ठीक है। अब हम आगे बात करने जा रहे हैं। पहली एक्सरसाइज जो है इसमें हो जाएगा। इसमें जैसे हम एक क्वेश्चन और लेते हैं इस, इसी प्रकार का। एक, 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 एक क्वेश्चन है आपका a x square plus seven x plus b. एक एग्जाम्पल है a x square plus seven x plus b equal to zero और एक्स की वैल्यू है two by three and minus three. X की वैल्यू है two by three and minus three. These are two values of x, यानी these are the solution of this equation. तो कहते हैं ए और बी की वैल्यू फाइंड करिए, करिए फाइंड, कैसे फाइंड करेंगे? Find the value of a and b. क्या तरीका होगा इसका, तरीका क्या अडॉप्ट करेंगे आप? हाँ, दोनों वैल्यूज की इसको सेटिस्फाई कराएँगे। हम कहेंगे because this is the these are the solution, so this will satisfy. तो एक x is equal to two by three इसको सेटिस्फाई करेगा, तो putting x is equal to two by three इसको इन इक्वेशन वन, वन में रख देंगे तो क्या हो जाएगा ये four by nine a plus seven यानी कि fourteen by three plus b is equal to zero. यहाँ नाइन एलसीएम ले लिया आपने तो आ गया four a plus forty two plus nine b और अपान जो नाइन होगा उधर जीरो हो जाएगा। तो एक इक्वेशन आया four a plus nine b plus forty two is equal to zero. This is the second equation. एक बार टू बाई थ्री रखेंगे, putting x is equal to minus three, तो ये बन जाएगा आपका nine a minus Twenty one plus b is equal to zero, यानी कि nine a plus b minus twenty one is equal to zero. ये इक्वेशन थ्री हो गया। दोनों को सॉल्व करिए और ए और बी की वैल्यू फाइंड करिए, बताइए क्या होगी वैल्यू। हम अगर <clears throat> ए को कैंसिल करना चाहते हैं तो एक कोफिशिएंट इक्वेट करना पड़ेगा। अगर हम यहाँ पर बी को हम मल्टीप्लाई नाइन से कर दें, नाइन बी बन जाएगा यहाँ पर। भाई बी का कोफिशिएंट इजीली इक्वेट हो सकता है ना, सिंपल मल्टीप्लाई करें। तो मैं क्या कर, करता हूँ, इस इक्वेशन को नाइन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ये इक्वेशन क्या बन जाती है, ये बन जाती है eighty one a plus nine b minus इतना आएगा one eighty nine is equal to zero, सही कहा हमने। और ये इक्वेशन क्या है, ये इक्वेशन है four a plus nine b plus forty two is equal to zero. अब बताइए, पहली बात दोनों में से एक बी कैंसिल होना है, सब सब्ट्रैक्शन पे कटेगा या एडिशन पे कटेगा, करिए दोनों में सब्ट्रैक्शन <clears throat> लगाइए। तो यहाँ सब्ट्रैक्शन लगाएंगे तो this sign will change, this sign will change, this sign will change, ये कट गया। Eighty one a minus four a कितना आएगा, सेवेंटी, तो सेवेंटी सेवन ए, ये दोनों माइनस हैं तो माइनस कितना होगा, हैं इज इक्वल टू ज़ीरो। तो ए की वैल्यू क्या हो गई, two thirty one upon seventy seven. कितने किससे कटेगा ये, थ्री टाइम्स कट जाएगा ना, तो ए की वैल्यू थ्री आ गई और ए को उठा के कहीं भी रख दीजिए, you get, you will get the value of b. वो नहीं है, these are the simultaneous linear equation, याद है, इसीलिए इंटरकनेक्ट हो रहे हैं। पहले वो सॉल्व करेंगे तब ये सॉल्व करना सिखाया गया है। कोई बात नहीं, मेथड कोई भी अडॉप्ट कर सकते हैं, मेथड कोई भी अडॉप्ट किया जा सकता है। अब देखिए, अब quadratic equation को सॉल्व करने के तरीके हम बताने जा रहे हैं। हेडिंग डाल सकते हैं quadratic equation, solution of quadratic equation by factorisation method. थोड़ा सा रिकैप करिएगा फैक्टर्स का। देखो क्वाड्रेटिक फैक्टर्स का तरीका ये था कि अगर इस प्रकार से एक्सप्रेशन है, ये इस प्रकार से एक्सप्रेशन है, आपने क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल में इसको डिस्कस किया है, तो इसके फैक्टर करने का तरीका क्या था, कैसे, उसमें बताया गया था कि जो सी पॉइंट नंबर है इसके दो ऐसे टुकड़े करिए जिनका मल्टीप्लाई करने पर तो सी आए, लेकिन एडिशन या सब्ट्रैक्शन करने पर बी आए। अगर ये पॉजिटिव है तो एडिशन करने पर बी आए और निगेटिव है तो सब्ट्रैक्शन करने पर बी आए। अच्छा, दूसरा था अगर यहाँ ए लगा है तो तरीका क्या बताया गया था, पहले ए और सी का मल्टीप्लाई करिए, जो रिजल्ट आए उसके ऐसे टुकड़े करेंगे कि जिनका मल्टीप्लिकेशन तो ये पूरा रिजल्ट आए, लेकिन एडिशन या सब्ट्रैक्शन करने पर बी आए। ये हमने तरीका बताया है, ठीक है। तो इसी तरीके को हम यहाँ पर अडॉप्ट करेंगे। देखिए एक आध क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ये है solution of quadratic equation by factorisation. अब मान लिया आपने, आपको एक क्वेश्चन दिया गया है तो आपको वहाँ ये नहीं कहा जाएगा कि फैक्टराइजेशन करो या कौन सा मेथड करो। You can adopt any method what you want. जैसे x square plus six x plus five, x square plus six x plus five is equal to zero. अब इसे आपको बाई फैक्टर मेथड इसको सॉल्व करिए, solve it by factorisation method. तरीका दिख रहा होगा कि ये फाइव है, चूंकि एक्स स्क्वायर के साथ वन है कोई फर्क नहीं पड़ता, फाइव है, फाइव वन ज़ा फाइव, ये फाइव वन सिक्स होता है, तो सिक्स को क्या लिखेंगे, फाइव प्लस वन। देखिए हमने बताया इसके पहले भी है कि साइन मिस्टेक होने की बहुत चांसेस होते हैं। बाई चांस की बात है, यहाँ पॉजिटिव साइन है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो हमने बताया था आप सिक्स की जगह लिखेंगे फाइव प्लस वन, यानी आप ना तो इस माइनस को छेड़ेंगे ना तो इस एक्स को छेड़ेंगे, plus five is equal to zero. एक स्टेप बढ़ेगा जरूर बस। अब आप प्लस को अंदर ले जाएंगे और इस एक्स को अंदर ले जाएंगे, तो ये आएगा x square plus five x plus x plus five is equal to zero. अब यहाँ चार स्टम्प्स हो गए, तो दो दो को अरेंज करेंगे, यहाँ से एक्स कॉमन लेंगे, यहाँ आएगा एक्स प्लस फाइव, यहाँ से प्लस वन कॉमन लेंगे, यहाँ आएगा x plus five is equal to zero, यहाँ से एक्स प्लस फाइव कॉमन लेंगे, x plus one is equal to zero. एक बार इसको जीरो किया हमने तो x की वैल्यू आई माइनस फाइव, और एक बार हमने इसको जीरो किया तो x की वैल्यू आ गई माइनस वन। तो this is the way to solve this quadratic equation by factorisation method.
बिल्कुल वही है, इसमें एक क्वेश्चन लिख दे दिया गया, इक्वल टू लिखी लिखा हुआ है, ठीक है। ये क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल ही ये है, <clears throat> शर्त ये इसमें इक्वल टू दे दिया तो बन गया एक क्वेश्चन, लगभग लगभग वही रहेगा, थोड़ा चेंज होगा अभी, कुछ क्वेश्चन बदलेंगे, कुछ तरीके बदलेंगे, बहुत टेक्निकल चैप्टर है, ध्यान रखिएगा। ये आपका पीछा बड़े क्लास तक नहीं छोड़ेगा, ठीक है, बस ये अपना नेचर बदलता जाएगा। जैसे वो कोरोना नहीं बदल रहा, सेकेंड स्ट्रेन चालू हो रही है, तो ये सेकेंड स्ट्रेन ऑफ क्वाड्रेटिक है, बस थोड़ा सा अपना बिहेवियर चेंज कर रहा है। Factorisation method, हर जगह फैक्टर्स भी नहीं हो पाएंगे, कुछ केसेस में फैक्टर्स नहीं हो पाएंगे, तब बताया जाएगा मेथड चेंज हो जाएगा। Eight x square minus twenty two x minus twenty one is equal to zero. Always factors are possible, ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। ये जरा इसको करिए, क्या तरीका होता है, ट्वेंटी वन और एट का मल्टीप्लाई करिए। अब जरा एक चीज़ जरा समझिएगा, एक सेकंड पार साहब, ये जो मल्टीप्लाई करते हैं ना, इसे मल्टीप्लाई मत किया करिए, क्योंकि मल्टीप्लाई करने के बाद फिर फैक्टर करने पड़ेंगे आपको, करना तो फैक्टर ही है आपको, तो यहीं से फैक्टर कर लो। ट्वेंटी वन का हो जाएगा थ्री इंटू सेवन और एट का हो जाएगा two into two into two, हो गए फैक्टर। हाँ, अगर पहले से आपको फैक्टर्स दिख रहे हों कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको ऐसे दो पार्ट में अरेंज करो, चूंकि ये निगेटिव है। देखिए अभी हमने कहा था सम या डिफरेंस बी के इक्वल आए, ठीक है, उसे रटना नहीं है, क्योंकि अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो ये माइनस में है, ये पॉजिटिव है, देखा जाए ये नंबर निगेटिव आएगा, नहीं आएगा ना, तो एक पॉजिटिव एक निगेटिव अपने आप दिख रहा है, और ना देखना हो तो ये निगेटिव नंबर है, इसलिए माइनस दोनों को करने पर ट्वेंटी टू आना चाहिए। तो अब इसको ऐसे अरेंज करो जिसको माइनस करने पर ट्वेंटी टू आ जाए। <clears throat> करिए कैसे, क्या जोड़ेंगे हमको नहीं मालूम कैसे करना है, ये हमको दिख रहा है। दो दो को मतलब दो पार्ट में आपको ग्रुपिंग करनी है, ऐसा ऐसी ग्रुपिंग करनी है जिनमें दो टुकड़े उसके हो जाएं, मल्टीप्लाई करने पर यही रिजल्ट आवे और माइनस करने पर ट्वेंटी टू आवे। तो आपको दिख रहा है सेवन टू ज़ार फोर्टीन टू ज़ार ट्वेंटी एट और थ्री टू ज़ार सिक्स, और ट्वेंटी एट में अगर सिक्स माइनस करेंगे तो ट्वेंटी टू आ जाएगा। दिख रहा है आपको?
अब साइन मिस्टेक ना हो उसके लिए क्या करना होता है, हमने कहा भाई देखिए eight x square minus twenty two को लिखेंगे twenty eight minus six, x minus twenty one is equal to zero. अब देखो ब्रैकेट खोलने का तरीका, ये x को अंदर ले जाओ, इस माइनस को अंदर ले जाओ, साइन मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। तो ये आएगा eight x square minus twenty eight x plus six x minus twenty one is equal to zero. इसको अरेंज करो, यहाँ से क्या कॉमन होगा, फोर एक्स कॉमन हो जाएगा, तो टू एक्स माइनस है, वेरी गुड। कॉमन लेने में ध्यान रखिएगा, आगे जो भी कॉमन लें ये ब्रैकेट में यही बचना चाहिए, और अगर ये नहीं बच रहा है तो कहीं ना कहीं मिस्टेक है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ से आपको थ्री दिख रहा होगा, two x minus seven is equal to zero, तो ये आपका हो गया टू एक्स माइनस सेवन और ये आएगा four x plus three is equal to zero. एक बार इसको जीरो कर देंगे तो x की वैल्यू आएगी सेवन बाई टू, और एक बार इसको जीरो कर देंगे तो x की वैल्यू आएगी माइनस थ्री बाई फोर। इस प्रकार से वैल्यू निकालेंगे। अच्छा, आपका माइनस सेवन बाई टू आया, अच्छा वेरी गुड। काहे के लिए माइनस सेवन बाई टू आया भाई साहब? एक बात ज़रा सुनिए, ज़रा मुझे सुनिए, मुझे सुनिए, आपने यहाँ प्लस ट्वेंटी माइनस सिक्स तो नहीं कर दिया, प्लस ट्वेंटी एट, ये बताइए प्लस ट्वेंटी एट, देखिए दो, ज़रा मुझे सुनिएगा, ये दोबारा देखिएगा, ये यही चीज़ आ रही है भाई। आप जो टुकड़े कर रहे हो उसके, जो उसको स्प्लिट कर रहे हो, तो अल्टीमेटली रिजल्ट तो वही आना चाहिए। अगर plus twenty eight minus six करोगे तो प्लस का ट्वेंटी टू नहीं हो जाएगा, हो जाएगा ना। इसीलिए देखिए, देखिए ये माइनस की गलती ना हो, इसीलिए हमने एक स्टेप बढ़ाया है। स्टेप बढ़ाने का मेरा मकसद ही होता है, हमने कहा भाई इस माइनस को मत छेड़िए, हमसे कोई मतलब नहीं माइनस से, हमसे कोई मतलब नहीं एक्स से, हमको मतलब यह था ट्वेंटी टू से, हमने ट्वेंटी टू को लिखा ट्वेंटी एट माइनस एक्स, ये तो लिख सकते हैं आप ना। तो मैंने माइनस को छेड़ा, ना तो मैंने एक्स को छेड़ा। अगले स्टेप में हम माइनस को अंदर ले गए, एक्स को अंदर ले गए। अब माइनस का एक करेक्टर होता है कि वो साइन को चेंज करता है, वो अंदर गया और हीरो की तरह साइन चेंज करता हुआ सब चेंज कर दिया उसने। तो ये गलती नहीं होनी चाहिए। Algebra is the mathematics of sign, algebra sign की मैथमेटिक्स है, प्लस माइनस ही गड़बड़ करता है। नोट करिए इसको। क्वेश्चन है, एक एग्जाम्पल है, one upon x minus two plus two upon x minus one is equal six upon x. थोड़ा टाइम आपको दिया, आप इसे सॉल्व करें, फिर हम बात करते हैं <clears throat> कैसे सॉल्व किया जाएगा।
देखिए यहाँ पर R H S L H S से मतलब ही नहीं है, यहाँ पर सिंपली एलसीएम लेकर के आपको सबको क्रॉस मल्टीप्लाई करके सबको एक तरफ ले आना है। पहले तो आर एच एस से कोई मतलब नहीं, नहीं, इक्वल टू जीरो करिए, हाँ तभी तो क्वेश्चन बनेगी वो, वो स्टैंडर्ड फॉर्म ही होता है A x square B x plus C is equal to zero. अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, मुझे सुनिए जरा ध्यान से। अगर आपने चलिए ये फैक्टर कर लिए, मान लेते हैं आपने फैक्टर कर लिए और is equal to five x आ गया <clears throat> या फाइव आ गया, आप बताओ क्या करोगे, किससे इक्वेट करोगे आप इसको? ये इक्वेट तो फाइव के हो नहीं सकता। दो चीज़ का मल्टीप्लिकेशन जीरो होता है तब मेरे पास एक रूल होता है कि दोनों में से एक कोई जीरो होगा, ठीक है, लेकिन इक्वल टू एनी नंबर होता है तो ये रूल ऐसा नहीं लगता है। <clears throat> ये आ जाएगा x minus one plus two x minus four upon x square minus three x plus two is equal to six upon x. ये आ गया आपका three x minus five upon x square minus three x plus two is equal to six upon x. Doing cross multiplication तो आएगा ये three x square minus five x is equal to six x square minus eighteen x plus twelve. देख लेना कहीं गलती ना हो रही हो। <clears throat> ये बड़ी वैल्यू है, इसको पहले लिखेंगे हम six x square minus eighteen x plus twelve minus three x square plus five x is equal to zero. तो ये आएगा three x square minus, this will become thirteen x plus twelve is equal to zero. इसे क्या रूल लगेगा? देखो भाई, हम थोड़ा सा समय आप दीजिए, कितनी जल्दी क्वेश्चन सॉल्व करें ये मायने नहीं रखता है, कितना करेक्ट सॉल्व करें ये मायने रखता है। देखो ध्यान से, ट्वेल्व और थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी सिक्स आएगा, और थर्टी सिक्स के ऐसे टुकड़े जिनका डिफ और एडिशन करने पर थर्टीन आए, तो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स होता है, और नाइन प्लस फोर करेंगे तो थर्टीन आएगा। <clears throat> तो इस थर्टीन की जगह रख दीजिए नाइन प्लस फोर, थर्टीन की जगह। फिर समझिएगा, ये माइनस दिक्कत न करे, ये एक्स दिक्कत न करे, उसके लिए हमने कहा थर्टीन जगह रख दीजिए आप। तो ये आ जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस, इसको लिखेंगे nine plus four x plus twelve is equal to zero, इसको अलग कर दीजिए। अब माइनस को अंदर ले जाओ और एक्स को अंदर ले जाओ, तो three x square minus nine x minus four x plus twelve is equal to zero. यहाँ से थ्री एक्स कॉमन, यहाँ एक्स माइनस थ्री, यहाँ से माइनस फोर कॉमन, ये एक्स माइनस थ्री। जरा एक गलती है, होती है कभी कभी, थोड़ा समझ लीजिएगा। <clears throat> इसमें से आपने कॉमन लिया, यहाँ एक्स माइनस थ्री बचा है, अगले में जो भी आप कॉमन लें एक्स पॉजिटिव होना चाहिए, है ना। अब देखिए <clears throat> यहाँ एक्स का कोफिशिएंट माइनस फोर है ना, और हमको वन लाना है यहाँ, तो एक्स का कोफिशिएंट माइनस फोर है, वन लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, माइनस फोर कॉमन लेना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा, कॉमन ऐसा होना चाहिए कि ये सेम ब्रैकेट यहाँ होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, अगर वो नहीं आ रहा है तो गलती पकड़ में आ जाएगी। अब कुछ लोग क्या करते हैं, कॉमन कुछ भी लिख देंगे, यहाँ लिख देंगे एक्स माइनस थ्री, आ गया, आना चाहिए, आ नहीं जाएगा अपने आप। तो आप क्या कॉमन दिख रहा है आपको, यहाँ से एक्स माइनस थ्री कॉमन दिख रहा है और यहाँ से three x minus four common दिख रहा है। अब दो फैक्टर्स हैं, इनका मल्टीप्लिकेशन जीरो है। दो फैक्टर्स का मल्टीप्लिकेशन जीरो कब हो सकता है, जब दोनों में से कम से कम एक जीरो है या दोनों जीरो। इसीलिए हम एक बार इसको जीरो कर देते हैं, एक्स माइनस थ्री जीरो करेंगे, एक्स की वैल्यू थ्री आएगी, और एक में हम three x minus four zero करेंगे, एक्स की वैल्यू फोर बाई थ्री आएगी। एक एग्जाम्पल और देते हैं, x square minus two a x plus a square minus b square equal to zero. जरा इसको by factorisation method you find the value of x, इसके फैक्टर्स करिए और एक्स की वैल्यू फाइंड करिए।
पेन मुंह में नहीं डालते हैं, हम भी डालते हैं वैसे, <laughs> आदत मेरी भी है। <clears throat> आ, अरे भाई A B is constant, x की तो निकालनी होगी क्वाड्रेटिक। अच्छा आपको यहाँ ए बी भी क्वाड्रेटिक दिख रहा है ना, नहीं नहीं, नहीं एक्स की निकालनी है। क्या फैक्टर किया आपने? पता नहीं। अब जरा समझिएगा, आपको यहाँ x के साथ क्या लाना है, टू ए, माइनस से कोई मतलब नहीं, ध्यान रखिएगा हम माइनस को नहीं छेड़ रहे हैं, टू ए लाना है। और आपका जो कांस्टेंट टर्म है वो क्या है, A square minus B square. अब A square minus B square के फैक्टर्स आपके सामने हैं, A plus B and A minus B, और ये बाहर है पॉजिटिव साइन, चूंकि हमने पूरा ये वाला स्टेप लिया है ना, तो इन दोनों फैक्टर्स को अगर ऐड करें तो इनका समेशन टू ए आता है। यानी अगर मैं A minus B, A plus B और ए माइनस बी जो कि दो फैक्टर्स थे इनको ऐड कर देता हूं तो टू ए आता है, आ रहा है ना। बस यही हम करेंगे, गलती नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। तो देखिए हमने कहा ये टू ए को हमको केवल लेना है, हमको ना तो माइनस से मतलब ना तो एक्स से मतलब है। तो एक्स स्क्वायर माइनस, देखिए टू, टू ए को लिखेंगे A plus B plus A minus B into X plus A square minus B square, जो कि एक साथ हम लिख रहे हैं, इक्वल टू जीरो। हम इसको अलग अलग नहीं करेंगे, ये पूरा फैक्टर एक रहेगा, ये पूरा फैक्टर एक रहेगा। अब x अंदर जाएगा इसके साथ और इसके साथ, और माइनस भी अंदर जाएगा, इस ब्रैकेट को मत खोलिएगा। तो x square minus A plus B के साथ आएगा x minus A minus B के साथ आएगा x प्लस, इसको हम चाहें तो A plus B into A minus B लिख सकते हैं।
अब आपके पास कितने स्टेप्स हैं? चार। दो को मैंने अरेंज किया, यहाँ से x कॉमन लिया तो यहाँ आएगा आपका x माइनस, इसको जानबूझ के हम ब्रैकेट में ही लिख रहे हैं, और फिर यहाँ से क्या कॉमन लेंगे, देखिए यहाँ पर x का कोफिशिएंट वन आना चाहिए, यहाँ x साथ है माइनस ए माइनस बी, तो हम minus a minus b common लेंगे, तो यहाँ आएगा x माइनस, यहाँ आएगा a plus b equal to zero. अब दो फैक्टर दिख रहे हैं आपको, एक ये फैक्टर एक ये, ये एक साथ कॉमन है, तो x minus a plus b एक फैक्टर होगा और x minus a minus b एक फैक्टर होगा। अब साफ साफ रूल आपको मालूम है, अगर दो फैक्टर्स जीरो हैं तो इंडिविजुअल एक बार इसको जीरो कर दो, एक बार इसको जीरो कर दो। तो एक बार आप कहेंगे x minus a plus b is equal to zero, तो x की वैल्यू आएगी a प्लस बी, और एक x minus a minus b equal to zero, x की वैल्यू आएगी a माइनस बी। ये कह रहे हैं कि अगर मैं इसको ब्रैकेट खोल देता हूँ, ये आता है x square minus two a x plus a square minus b square is equal to zero. इन तीन स्टेप को देखता हूँ तो या तो ये x माइनस ए का होल स्क्वायर लिखा हुआ है या ये a माइनस एक्स का होल स्क्वायर लिखा है, यही तो आप बोल रहे हो ना। अच्छा, तुमने इसको क्या लिखा, a माइनस एक्स। चलिए मैं लिख देता हूं क्योंकि ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल तो है नहीं कि आप इसको माइनस नहीं लिख सकते। और बी स्क्वायर को ऐसे लिख दिया इक्वल टू जीरो। अब क्या किया आपने, इसको फैक्टराइज किया होगा फिर, हाँ, तो मैंने एक ब्रैकेट लिखा a minus x plus b और एक में लिखा a minus x minus b, यही तो आपने किया ना। अच्छा, एक बार इसको जीरो किया आपने, a minus x plus b is equal to zero, x को उधर ले गए तो a plus b is equal to x, x की वैल्यू क्या आई, a प्लस बी आई है, जरा देखो ध्यान से, और यही मेरी वैल्यू आई है। और एक बार आपने इसको जीरो किया और x को फिर उधर ले गए आप, तो a minus b is equal to x, तो x की वैल्यू अब भी वही आई है। <clears throat> कोई दिक्कत? आपने कहा, आपने कहा मैंने फिर मैं ये नोट कर लिया ना, आप ज़रा सुनिएगा। आपने कहा मैं, मैं ये मेथड नहीं लगाऊंगा, मेरी मर्जी, मैं लिख रहा हूँ इसको x minus a whole square लिख दो और माइनस बी स्क्वायर, तो एक बार आएगा x minus a minus b, एक बार आएगा x minus a plus b equal to zero. तो एक x जब इसको जीरो करोगे तो x की वैल्यू a प्लस बी आएगी, इसको करोगे तो a माइनस बी आएगी। क्या दिक्कत है?
हैं, आपने कहा भैया ये आप गलत सलत बता रहे हो, हम ये भी नहीं लिखेंगे। देखो ध्यान से, आप कहेंगे हम ये लिखेंगे और बी स्क्वायर को उधर ट्रांसफर कर देंगे। स्क्वायर हटाने के लिए स्क्वायर रूट लगाते हैं, है ना। तो जब स्क्वायर रूट लगाओगे तो x minus a is equal to square root हमेशा प्लस माइनस में आता है। तो एक बार आप पॉजिटिव साइन लोगे, जब पॉजिटिव साइन लोगे बी पॉजिटिव हो गया तो x की वैल्यू आएगी a plus B, क्योंकि a minus का जाके उधर पॉजिटिव होना ही होना है। एक बार निगेटिव साइन लोगे तो x की वैल्यू आएगी a minus B, अभी वही वही वैल्यू आ रही है, आ रही है ना। तो मेथड कोई भी अडॉप्ट करिए, value will be the same. समझ आ रही बात?